ओम श्री पर्मात्मने नम्हा आंग जुका लेने से क्या होगा एक बुड़ा फकीर और एक युवक फकीर आस्रम वापिस लोट रहे हैं छोटी सी नदी पड़ती है और एक सुन्दर युवती नदी पार करने को खड़ी है लेकिन डरती है अंजानी नदी है पहाड़ी नदी है गहरी हो खतरनाख हो बड़ी तेज़ धार है बुड़ा सन्यासी तो नीचे आंख करके जल्दी से नदी में प्रवेश कर जाता है क्योंकि वह समझ जाता है कि यह बार होना चाहती है हाथ का सहारा मानती है लेकिन वह डर जाता है हाथ का सहारा इस बात में पढ़ना ठीक नहीं लेकिन यूवक सन्यासी उसके पीछे ही चला आ रहा है वह यूवती से पूसता है कि क्या कारण है सांज हुई जा रही है जल्दी ही सूरज डूप जाएगा और यूवती अकेली छूट जाएगी यूवती कहती है मैं बहुत डरी हुई हूँ पानी में उतरते घबडाती हूँ मुझे उस पार जाना है तो वह यूवक सन्यासी उसे कंधे पर ले लेता है बुड़ा सन्यासी उस पार पहुंच गया तब उससे याद आती है कि मेरे पीछे एक यूवा सन्यासी भी आ रहा है कहीं वह इस जंजट में ना पड़ जाए लोट कर देखता है तो उसकी आँखों को भरोसा ही नहीं आता है वह कंधे पर बिठाए हुए लड़की को नदी पार कर रहा है बुड़ा तो आग से चल गुन गया यूवक सन्यासी ने यूवती को दूसरे किनारे उतार दिया फिर दोनों चुप चाप चलने लगे दो मिन तक कोई बात ना हुई दो मिन बात बुड़े को बरदास्त के बाहर हो गया उसने कहा यह ठीक नहीं हुआ मुझे गुरु को जाकर कहना ही पड़ेगा नियम का उलंगन हुआ है तुमने उस सुन्दर यूवती को कंदे पर क्यों बिठाया उस यूवक ने जो कहा वो याद रखना यूवक ने कहा आप बहुत ठक गए होंगे मैं तो यूवती को नती के तक पर ही उताराया आप अभी कंदे पर बिठाय हुए हैं आप बहुत ठक गए होंगे बात आई और गई भी हो गई अभी तक आप भूले नहीं जिसको तुम महत्मा कहते हो वो आख तो जुका लेगा लेकिन आख जुकाने से कहीं वासनाय समाथ होती है आख फोड भी लो तो भी वासनाय समाथ नहीं होती आखों पर पट्टियां बांद लो तो भी वासनाय समाथ नहीं होती वासनाओं का आखों से क्या संबंद है क्या तुम सोचते हो अंधे को वासना नहीं होती अंधे को इतनी ही वासना होती है जितनी तुमको साय थोड़ी ज़्यादा ही होती है क्योंकि उसके पास बिचारे के पास उबाय भी नहीं आसाहाय है वो तरफता है उसके बीतर भी प्रबला का इचा है प्रबल वेख है तो आँख बन कर लेने से आँख जुपा लेने से क्या होगा किसको धोखा दे रहे हो ओम शांती शांती किसके बीतर भी प्रबला का इचा है